हेलो, आप सभी का स्वागत है Naveen gk gs YouTube channel पे। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। bihar ITI exam 2024 exam देने से पहले जो है इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देख लीजिए। अगर तैयारी अच्छी नहीं है तो आप दिमाग कैसे लगाएंगे, ठीक है। और ये जो है महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं और जो है आप लोग को इस तरह से OMR sheet मिलेगा, इसी को जो है सही तरीके से जो है फिल कीजिएगा। इसी का जो है स्कैन किया जाता है और उसके बाद जो है आंसर निकाला जाता है, आप लोग का रिजल्ट तैयार किया जाता है, ठीक है। तो चलिए पूरा वीडियो देख लीजिए, आप लोग को कुछ बातें जो है बता देते हैं इस वीडियो में, ओके। तो देखिए यहाँ पर जो है क्वेश्चन तो इस प्रकार के आएंगे ही, हिंदी और इंग्लिश में दोनों में रहेंगे। सीबीएसई बोर्ड या बिहार बोर्ड से हैं तो कोई भी दिक्कत नहीं है। आपको इंग्लिश आता है तो इंग्लिश में बनाइएगा, हिंदी आता है तो हिंदी में जो है बनाइएगा, कोई दिक्कत नहीं है। रंगना तो होगा आपको जो है OMR sheet को, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है, तो 1 मई आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है प्रश्न आता है तो सही है, अगर नहीं आता है तो तुक्का कैसे लगाइएगा, तो तुक्का देख लीजिएगा आप सभी। फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई दिया गया है, तो आता है तो आप लोग आसानी से लगा सकते हैं। 1 मई को जो है मनाया जाता है, तो तुक्का इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए आप लोग को टेंशन नहीं लेना है। जो सही लगे आपके दिमाग के अनुसार वो चीज़ आप लोग तुक्का लगा दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए दूसरा क्वेश्चन भी एक और दिखा देते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है समझ में आ जाएगा तुक्का कैसे लगाइएगा, ठीक है। नौकरशाही की अनु यहाँ पर जो है नियुक्ति की प्रकृति कैसी होती है, तो नौकरशाही की जो है नियुक्ति की प्रकृति कैसी होती है, तो देखिए इसमें तुक्का तो आसानी से लगा सकते हैं, इसका राइट आंसर तो डी है, लेकिन बाय the way आप लोग नहीं जानते हैं जो डी इसका राइट आंसर है कि बी है या सी है या ए है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कैसे लगे, यहाँ पर अस्थाई दिया हुआ है और अस्थाई दिया हुआ है, तो एक ना एक जो है दो आंसर जो है कुछ ना कुछ मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर अस्थाई मिल रहा है और इसमें जो है अस्थाई कर दिया है, तो इससे और इससे में से जो है एक रंग दीजिएगा आप लोग, सही हो जाएगा, ठीक है। कुछ कुछ में जो पर्सन में जो है ये तुक्का काम कर जाएगा, लेकिन ऊपर वाला पर्सन देख लीजिएगा, अगर इसके ऊपर वाला क्वेश्चन का जो है आप लोग अगर जैसे इसका जो है यहाँ पर डी ऑप्शन राइट आंसर है, ठीक है। तो ऊपर वाला क्वेश्चन जो आप लोग बना है इससे पहले वाला पर्सन, अगर उसमें आप लोग जो है सी ऑप्शन दिए हैं, रंगे हैं, तो इसका डी आसानी से रंग दीजिएगा। अगर उसमें जो है आप लोग बी रंगे हैं, ठीक है, जैसे उसका जो है बी को कलर किए हैं, तो इसमें जो है सी राइट आंसर होगा। तो इस तरह से भी जो है दिमाग लगा लीजिएगा आप सभी, ठीक है। इससे पहले वाला पर्सन जो होगा अगर बी होगा तो उसके नीचे वाला सी लगा दीजिएगा, अगर सी रंगे होंगे तो इसका जो है डी ऑप्शन कलर कर दीजिएगा। तो इस तरह से भी जो है दिमाग लगा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है अंक वाला में क्या कीजिएगा, मानव अधिकार जो है आयोग की स्थापना कब हुई, मानवाधिकार की जो है आयोग की स्थापना कब हुई, तो इसका राइट आंसर तो हो जाएगा 1930 अब देखिए इस तरह के प्रश्न कैसे बनते हैं, उन्नीस सौ तिरानवे दे दिया जाएगा, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ पंचानवे और यहाँ पर दो हज़ार पाँच। तो कभी-कभी हम लोग जो सेट करते हैं क्वेश्चन तो ये आंसर राइट कर देते हैं, ठीक है। इससे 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 जो है तीनों में से एक ज़्यादातर क्वेश्चन का आंसर राइट होता है और कोई कोई अलग भी कर दिया जाता है। तो इसमें जो है थोड़ा पढ़े लिखे रहेंगे तो आप लोग सही से बना सकते हैं। तुक्का लगाना सही उपाय नहीं है, लेकिन फिर भी हम एक हिंट दे देते हैं आप सभी को, जो आता है उसको सही टिक कीजिएगा, अगर नहीं आता है तब जा कर के राम भरोसे टिक मार दीजिएगा, ठीक है, रंग दीजिएगा। और सही हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो भी ठीक, निगेटिव मार्किंग है ही नहीं तो टेंशन लेना है नहीं, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप लोग क्वेश्चन देख लीजिएगा, ठीक है। तिरानवे, चौरानवे, पंचानवे रहेगा सीरियल नंबर से, तो एक कोई ऑप्शन राइट आंसर लगा दीजिएगा आप अपने हिसाब से। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है दिन से भी रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो है चौबीस दिसंबर को मनाया जाता है, आप लोग जानते होंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो है कन्फ्यूजन आपको कैसे हो जाएगा, दस अप्रैल लगा सकते हैं, दस दिसंबर। तो देखिए ये सब प्रश्न याद रहेगा तभी तो, जो पढ़ेंगे वो तो करेंगे ही, लेकिन नहीं आता है तो आप लोग इसमें लगाइएगा तो गलत हो जाएगा। तो इसलिए जो है कन्फ्यूज़न दूर करने का मात्र एक उपाय है पढ़ना। जो पढ़ेंगे वो आगे बढ़ेंगे, जो नहीं पढ़ेंगे वो ज़िंदगी भर तुक्का लगाते रह जाएंगे, लेकिन कभी क्वालिफाई नहीं करेंगे किसी भी चीज़ में। जो है जो पढ़ेंगे वही आगे बढ़ेंगे और वही बेस्ट तरीका, उससे बेस्ट तरीका कोई भी नहीं है, ठीक है। तो देखिए हम इसमें जो है तुक्का लगाने का उपाय भी बताएं, लेकिन सर्वोत्तम उपाय वो नहीं है। आप लोग पढ़िए, अभी भी जो है टाइम है, आप लोग जितना सेट प्रोवाइड करा दिए उस सेट को जा कर के ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। और इस तरह का OMR sheet मिलेगा तो आप लोग रोल नंबर, सेंटर कोड ये सब जो है ध्यानपूर्वक भर लीजिएगा, नाम वगैरह मेंशन कर लीजिएगा ध्यानपूर्वक, ठीक है। मोबाइल नंबर वगैरह, जाति, जो भी जाति होगा जाति वगैरह मिस्टेक मत कीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद जो है यहाँ पर एक सौ से लेकर के डेढ़ सौ तक जो है आपको सीरियल नंबर मिलेगा। तो एक का ए सही होगा तो ए रंग दीजिएगा, बी सही होगा तो बी रंग दीजिएगा, सी सही होगा तो सी रंग दीजिएगा, डी सही होगा तो डी रंग दीजिएगा। इस तरह से रंगिएगा, ठीक है। तो आप लोग जो है ध्यानपूर्वक सही तरीके से कलर कीजिएगा, पूरा गोला को जो है ध्यानपूर्वक भर दिया कीजिएगा, ठीक है। क्योंकि स्कैन होता है, स्कैनिंग में अगर आया तो सही होगा, नहीं तो फिर गलत हो जाएगा, ठीक है। और जो है एग्जामिनेशन सेंटर पे हो सकता है अगर बड़ा हॉल होगा तो उसमें दो छात्र भी बैठेंगे, और गर्मी का मौसम में हो सकता है बेंच पर एक छात्र भी बैठाया जाए और A B C D set भी दिया जाए। तो इस चीज़ को जो आप लोग ध्यान में रखिएगा, किसी से चोरी करने का प्रयास कीजिएगा तो आप लोग सेट ज़रूर मिला लीजिएगा, क्योंकि चोरी तो चलता नहीं है। आप लोग बना करके जितना आता है आपको, ठीक है, जितना आता है आपको उतना बना करके आइएगा, ठीक है।
आप लोग क्वालिफाई कर जाएंगे। बस अगर अच्छा रैंक आया तो आप लोग को पहले एडमिशन हो जाएगा, अगर थोड़ा ख़राब रहा तो थर्ड राउंड में हुआ तो हुआ, नहीं तो फिर नेक्स्ट ईयर तैयारी करके क्वालिफाई कीजिएगा। तो इसलिए जो अभी टाइम रहते हुए ध्यान से आप लोग जो है पढ़ लीजिए, ज़्यादा फ़ायदा करेगा आप सभी के लिए। ओके, और जो है ये वीडियो प्रोवाइड करा दी है आप सभी के लिए, एंट्री से लेकर के बाहर निकलने तक की जो है जानकारी सारा इस वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है। एग्ज़ाम का All process, तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर जा कर के देख लीजिएगा चैनल पे। ओके, और क्या क्या लेके <clears throat> लेके जाना है आप लोग को हम बता चुके हैं काफ़ी बार। एडमिट कार्ड, आईडी प्रूफ एक रहना चाहिए आपके पास, आधार कार्ड या जो है स्कूल कॉलेज का आई कार्ड होगा, पेन लेकर के ही जाना है, पानी लेकर के जाना है और जो है फ़ोटो लेकर के ही जाना है, ठीक है। तो आप लोग जो है ये सभी डॉक्यूमेंट ज़रूर से ज़रूर रख लीजिएगा। और जो है आईटीआई से रिलेटेड सभी वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड है, उसे जा कर के आप लोग जो है ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है, जिससे कि आप लोग को हेल्प मिल जाएगा एग्ज़ाम में क्वालिफाई करने के लिए, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिएगा और एग्ज़ाम के लिए आप सभी को ऑल द बेस्ट, और आप लोग अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।